आपने फ्लावरिंग प्लांट तो बहुत देखा होगा, लेकिन आज के इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ इतने छोटे छोटे फ्लावरिंग प्लांट। ये जितने सारे फ्लावरिंग प्लांट मैं दिखाने वाला हूँ फरवरी, जनवरी, फरवरी के लगाए, फरवरी मार्च के लगाए हुए पौधे हैं। और अभी आप लोग मई में देख रहे हो वीडियो, तो लगभग से दो महीने का ही पौधा समथिंग ये हो रहा है फ्लावरिंग प्लांट ज़्यादातर, जो अपने ये सीजनल होने वाला है। जैसे किसी ये आप जो देख पा रहे हो ये विंटर का है, इसे बोलते हैं बालसम। इसे जो है खा रखा है कीट ने, जो भी आप बोल सकते हो। तो यहाँ पे सबके अंदर से ही फ्लावर आ रहा है एज यू कैन सी. और ये सारे इतने छोटे छोटे पौधे, इतने छोटे छोटे पौधे बालसम के, जो विंटर फ्लावरिंग प्लांट भी बोला जाता है इन्हें। और सारे में लगभग से फूल बर्ड्स आ रहे हैं। एंड आप लोग देख भी सकते हो, आप लोगों को शायद से दिखाई अगर दे रहा होगा तो आप लोग देख सकते हो कि सब में ही यहाँ पे अपने फूल आ रहे। और यहाँ पे बस कुछ ही दिनों में इसके अंदर अभी सब में फूल आने वाले हैं, ठीक है। आप लोग अगर यहाँ पे गौर फरमाते हो ना तो यहाँ पे आपको पता चलेगा कि मैंने एक दो नहीं, उधर तो येलो मैरीगोल्ड लगा रखा है मैंने दो लाइन पे, घास बहुत ज़्यादा हो रखा है तो इसको थोड़ा मेरे को कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा इसका। लेकिन यहाँ पे ये प्रोग्रेस आप लोग देख पा रहे हो, जितने सारे पौधे देख रहे हो टोटल हाइब्रिड है। वो भी पौधा देखा था हाइब्रिड है, ये भी हाइब्रिड है, मतलब ये अब भी समथिंग से दो फीट से ऊपर का हो चुका है। ये अपना ऑरेंज मैरीगोल्ड है और बस इसमें फूल आना अभी बाकी है, अभी तो इसमें फूल आया नहीं है। और इसे तो खैर ये विंटर वाला ही है तो अभी आता है कि नहीं आता मेरे को पता नहीं, बट अगर आ जाता है तो अच्छी बात है। बट इधर मैंने इधर दो लाइन पे मैंने लगाया है अपना वो, एंड दो लाइन पे मैंने लगाया है ऑरेंज। कुछ सागवान का भी पौधा है इधर। अभी यहाँ पे आप देखो ये है हिबिस्कस का पौधा, और हिबिस्कस में मिक्स मिक्स हिबिस्कस है जिसके अंदर फ्लावर्स तो बहुत सारे आ चुके हैं। आप लोग देखोगे तो फ्लावर बहुत सारे आ चुके हैं, बहुत सारे फ्लावर यहाँ पे आते हैं। और मैंने तोड़ भी रखा है बहुत सारे को, और बहुत सारे के अंदर तो सीड पॉट भी हो रखा है। सीड पॉट तो मैं आपको दिखाऊंगा, आप देख के घूम जाओगे, ठीक है, वो भी मैं दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे कॉक्सकॉम्ब है, और आपका फेवरेट या फिर मेरा फेवरेट जो भी कह लो, जीनिया, जो यहाँ पे आप देख सकते हो कितना अच्छा सा दिखता है ये फ्लावरिंग प्लांट। और जीनिया में आ, ये मिक्स है, एक ही तरह के इसमें फ्लावर्स नहीं आते, टोटल मिक्स है, तो इसमें हर टाइप के फ्लावर देखने को मिलते हैं। और पौधा शुरुआत में तो बिल्कुल सीधा सही होता है, बाद में बड़ा का रूप ले लेता है। और ये तो आपको पता ही है ये कौन सा प्लांट है, आप लोग बताओ। मोर पंख है ये, छोटा छोटा सा। और हिबिस्कस के अंदर सीड पॉट तो भाई मतलब बवाल, भाई बवाल। यहाँ पे आप देखोगे ना तो सीड पॉट देख के बोलोगे भाई बढ़िया यार। खैर मैंने रोज़ के भी यहाँ पे कुछ सीड्स लगाए थे, बट वो सीज़न ना होने की वजह से वो जर्मिनेट नहीं हुआ। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये जीनिया, और इसके अंदर ब्रांचेस निकल रहे हैं अभी। ब्रांचेस मतलब दो दो लगा दिया था मैंने, हालांकि एक का तो ज़्यादातर ब्रांचेस नहीं है, बट यहाँ पे ब्रांचेस आएंगे इसके अंदर। और सबके अंदर इतने छोटे छोटे में बर्ड्स आने की कोशिश में, इतने छोटे छोटे प्लांट। तो ये आपकी आंखों के सामने ये टिटोनिया है गाइस। तो चलो मैं आपको कुछ और दिखाता हूँ इंटरेस्टिंग चीज़। ये तो अपना रेड लेडी पपाया है, रेड लेडी पपाया। कुछ मैंने इस तरीके से लगाया, इस तरीके से लगाने से क्या होता है कि पौधे लग जाते हैं शायद से।
और क्योंकि पत्ते पे ज़्यादा भोजन बनाने में फोकस नहीं, बल्कि प्लांट को ज़िंदा करने में फोकस लेगा। अगर जड़ दिखता है तो तो रूट रूट दिखता है तो यहाँ पे ये भी है वही, और ये वाइट मैरीगोल्ड है, जो कि चार मैंने छः लगाया है यहाँ पे। यहाँ पे सनफ्लावर है और इसका हाइट लगभग से पाँच फीट हो चुका है। आप देखोगे पाँच फीट, और फ्लावर्स तो इतने सारे आ रखे हैं, ये आप देखोगे और बोलोगे भाई साहब इतना सारा फ्लावर, आप देख के थक जाओगे गाइस, इतना सारा फ्लावर है। और ये भी मतलब पाँच फीट से ऊपर का ही हो चुका है कुछ कुछ तो, ये देख सकते हो, तो पाँच फीट से ऊपर का ही है। और सब में फ्लावर इतना ज़्यादा रखा है कि आप देखोगे बोलोगे दो महीने का ही पौधा है, और इतना ये बड़ा वाला है थोड़ा है। ये देसी पोर्टुलाका है। इसके लिए मैं टिप्स देना चाहूँगा, जिनको टिप्स अगर मैं देना चाहूँ तो इसको अगर आप लगाते हो एक जगह पे प्रॉपर एक कटिंग ला के आप इतना सारा कर सकते हो। जैसे कि थोड़ा सा कटिंग ग्रो करता है ना, तो आप कटिंग को तोड़ लो, आप कटिंग को कहीं से भी तोड़ लेते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं इसमें। और बर्ड्स तो बहुत सारे आ रखे हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो, मतलब बहुत सारे आके यहाँ पे चले भी गए। तो अभी आने का ही सीज़न है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है गाइस, यहाँ पे आपको कटिंग को तोड़ लेना है, कटिंग को तोड़ के और कहीं और पे शिफ्ट कर देना है। तो ऐसे कुछ इतना ज़्यादा आप कर सकते हो। यहाँ पे मैंने चंदन का पौधा लगा रखा है, सैंडलवुड, वाइट सैंडलवुड, और इसके बगल में होस्ट प्लांट जो अपना है तुलसी का, तो इसका भी वीडियो आने वाला है बहुत ही जल्दी। हालांकि मैंने ये अपने घर के आगे मैंने लगा रखा है सारा चीज़। तो ये है अपना किसको बोलते हैं, गोम्फ्रेना, बहुत ही अच्छा प्लास्टिक जैसा छोटा छोटा फूल आता है इसके अंदर। और ये है अपना गाइस देख सकते हो सेलोसिया प्लूमोसा है ये। और ये है आप देख सकते हो ये अपना मैरीगोल्ड है। तो मैरीगोल्ड आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, काफ़ी सारे फ्लावर्स इसके अंदर आ रखे हैं। And as you can see कि यहाँ से कुछ लोगों ने तोड़ भी रखा है, मैंने नहीं तोड़ा, मैंने अभी अभी देखा कि यहाँ पे फूल जो है तोड़े गए हैं यहाँ से एंड एक यहाँ से, दो दो फूल तोड़ के कोई भाग चुका है। तो ये गलत बात है यार, बुरा लगता है यार। खैर ये जो आप देख पा रहे हो ये डहलिया है, जो कि अपना विंटर का फ्लावरिंग प्लांट है। ये फ्लॉक्स का मिक्स है, तो फ्लॉक्स का मैंने अच्छे तरीके से नहीं लगा रखा। एक बच्चे को मैंने बोल दिया था, मेरे पास टाइम था नहीं, तो उसने थोड़ा गलत तरीके से लगा दिया। ये हॉली हॉक है, तो हॉली हॉक में अभी होने वाला है ये। और यहाँ पे तो आप लोग देखोगे ना, तो ये अपना ये ये हाइब्रिड नहीं है, ये हाइब्रिड है। इसको बोलते हैं अपन क्या गाइस, कॉस्मॉस। इसको क्या बोलते हैं, ऑरेंज मैरीगोल्ड है ये। एंड ये अपना हिबिस्कस, और इसके अंदर प्रोग्रेस तो ज़्यादा नहीं है because of क्योंकि यहाँ ऐसा कुछ ज़मीन है घर के सामने का है, तो इधर कुछ भी होता नहीं है। तो यार इसको मैंने अपने तरीके से ज़्यादा तो इसको मैंने नीचे में गड्ढा नहीं करा था, ऐसे ही मैंने बो दिया था। तो ऐसे लगाने के कारण से यहाँ पे थोड़ा प्रॉब्लम है, बट हाँ स्टिल सही है सबका प्रोग्रेस। इसका थोड़ा कम है, हो सकता है कोई अलग वैरायटी होने की वजह से इसका प्रोग्रेस नहीं है, क्योंकि सारे पौधे इतने छोटे तो नहीं है, काफ़ी बड़े हो चुके हैं। तो हो सकता है कि कुछ कुछ पौधे का विकास थोड़ा कम देखने को मिलता है। यही गोमफ्रेना ही है। अभी बगल में म्यूज़िक बन रहा है तो थोड़ा ध्यान इग्नोर करना गाइस, म्यूज़िक बन रहा है वहाँ पे। तो यहाँ पे आप देखोगे ये है अपना, इसको क्या बोलते हैं गाइस, इसको इग्जोरा बोलते हैं। और इग्जोरा का सीड मेरे को मिल नहीं गया था, तो मैंने डायरेक्ट से ही यहाँ पे इसका पौधा ही डिलीवर करवा लिया था, ऑर्डर कर लिया था। तो ये आ चुका है, इसके अंदर फ्लावर्स तो आने वाले, हालांकि इसका कटिंग भी लगता है, पहले बता रहा हूँ मैं आपको।
यहाँ पे कुछ लाइन से मैंने यहाँ लगा, यहाँ एक एक अपना सनफ्लावर है, सिर्फ़ एक, और वही बड़ा वाला है, और ये इतना छोटा है मतलब ये छोटा सा पौधा था, लगभग से दो फीट का है। तो उसके जैसे मैंने दिखाया था ना, वैसा ही ये भी है, ठीक है, ये कॉस्मोस है, और एज you can see यहाँ पे कुछ मैरी गोल्ड्स भी है, एंड कुछ यहाँ पे गॉम्फ्रेना भी है। हॉली हॉक है, इसे हॉली हॉक बोलते हैं अपन। गाइस ये जो आप लोग देख रहे हैं, ये रोज़ है, और रोज़ का कटिंग मैंने लगाया था। हालाँकि ये नॉर्मल रोज़ है, बट अभी तो एकदम बिल्कुल कटिंग है तो यार उतना ज़्यादा तो ग्रो नहीं हुआ गाइस, बट अब भी आने वाले टाइम पे इसके अंदर कुछ फ्लावर्स अच्छे देखने को मिल सकते हैं, या फिर मेरे को थोड़ा और कट करना पड़ेगा इस पौधे को थोड़ा ग्रो करने के लिए। और पपाया तो आप देखोगे तो पपाया के अंदर बहुत सारे पपाया आ रखे हैं, तो एक एक के अंदर तीन चार पपाया आने वाले हैं। तो आप लोग आ जाना खाने के लिए, पार्टी करेंगे साथ पे। यह दुनिया का सबसे महँगा पौधा जिसको बोलते हैं अगरवुड, और इससे दुनिया का सबसे महँगा परफ्यूम बनता है। इसको आप लोग क्या बोलते हो मेरे को पता नहीं है, बट इसको मैं कॉक्सकॉम कॉक्सकॉम बोलता हूँ। तो ये कॉक्सकॉम है, हाइब्रिड है, हालाँकि इसका प्रोग्रेस जो है यहाँ पे फ्लावर्स पे आ रखे, तो इसका प्रोग्रेस तो कम है। इसमें तीन वैरायटी मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी, लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पे हिबिस्कस का अपना जो ग्रोथ है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखो गाइस, एक एक ग्रोथ जो होता है जो पॉट का होता है, एक ग्रोथ होता है जो धरती का होता है। तो मैं आपको सीधा बता रहा हूँ, धरती का जो ग्रोथ है ना वो पॉट से कई गुना ज़्यादा है। तो धरती तो धरती ही है। तो खैर ये चीज़ है। और बाकी मैंने इधर से काफ़ी सारे पपाया, रेड रेडी पपाया भी लगा रखा है मैंने। यहाँ पे हिबिस्कस ही है, यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे कितने सारे ब्रांचेस है, ये अपने हिबिस्कस का ही है। ये रेड रेडी पपाया है, ये भी वही सीन है। और इसके अंदर देखो गाइस, इसके अंदर भी सीड पॉट आप गौर से देखोगे ना तो सीड पॉट देखो कितना सारा आ रखा है। तो पौधे के कद के मुताबिक एक फीट का भी पौधा नहीं है और सीड पॉट आने लगा, फ्लावर्स तो भर भर के। तो मेरे को ऐसे अब तो मैं तोड़ना चालू कर दिया हूँ, मतलब ऐसे हो तोड़ दो इसको सबसे अच्छा, तो ये सही रहेगा गाइस, मैं ऐसा ही करने वाला हूँ अब। और इसका ग्रोथ तो देख के मैं हिल ही जाता हूँ, ठीक है। इसका ग्रोथ भाई साहब गाइस क्या ग्रोथ है, एक ही पौधा है, नो दो दो नहीं है, सिर्फ एक पौधा है, और इसके अंदर इतना सारा ब्रांच, इतना सारा ब्रांच, मैंने कहीं से कुछ नहीं तोड़ा। आप गेस करो कहीं से मैंने कुछ तोड़ा है? कुछ नहीं तोड़ा, ऐसे ही नॉर्मली। देखो आप क्या बोलूँ, बहुत ज़्यादा हार्ड ग्रोथ है इसके अंदर। अब आप देख रहे हो जो है ये कॉक्सकॉम जो मैंने बताया था आपको, ग्रोथ ये जगह के ऊपर भी डिपेंड करता है कि इधर कुछ है और है, इधर कुछ और है, वही सीन है ब्रो। तो यहाँ पे कॉक्सकॉम है, इसे कॉक्सकॉम बोलते हैं। तो इसे पे ये येलो है, ये आप लोग कलर देखना, ये अपना पिंक है और ये रेड है, ये रेड है, ठीक है। पिंक, पिंक, येलो और रेड, ये तीन कलर्स इसमें है। रेड पे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये रेड है, आपको दिख रहा है क्या? मैं समझ नहीं पा रहा, बट ये रेड है, इतना तो समझ आ रहा है आपको। और ये भी देख लो, और साथ ही साथ ये भी देख लो। तो यहाँ से पता तो चल रहा है कि हाँ कुछ कलर्स तो है जो सही है, अच्छा है।
मैं आपको एक छोटा सा ज्ञान देना चाहता हूँ जो आपके लाइफ में काम आ सकता है। एक होता है वैरायटी, हर पौधे के अंदर वैरायटी होता है। मैंने जितने सारे पौधे दिखाई मैक्सिमम हाइब्रिड है। यहाँ पे मैं कुछ हाइब्रिड हाइब्रिड का मेंशन नहीं कर रहा, यहाँ पे मैं सिर्फ ये मेंशन कर रहा हूँ कि पौधों के अंदर जो होता है ना, तो बहुत सारे वैरायटी होते हैं। ये जो आप जो देख पा रहे हो मिर्च चिल्ली आप जो देख पा रहे हो, तो इसमें और इसमें बहुत ही अंतर है। एक तो मैंने ये बोला कि इसमें धरती का भी फैक्टर होता है कि यहाँ पे कुछ और है, यहाँ पे कुछ और है, यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा गोबर है तो थोड़ा अच्छा से हो गया, लेकिन इतने दूर में क्या होता है ब्रो। तो ये वैरायटी अलग है जो किसान लगाते हैं और ये वैरायटी अलग है जो लोग बेचते हैं। तो वैरायटी भी पहचानना ज़रूरी है। इसका वीडियो मैं बहुत जल्दी लाने वाला हूँ सागवान का। ये कितने महीने का ग्रोथ है, लगभग से छः फीट होने वाला है। इसका ग्रोथ जो है ना बहुत हार्ड है, तो मैं इसका वीडियो बहुत जल्दी लाने वाला हूँ। अब यहाँ पे एक धरती का जो ग्रोथ होता है और एक होता है अपने पॉट का ग्रोथ। बिल्कुल फॉर्चून का, फॉर्चून का देख सकते हो, डब्बे को कट कर दिया है मैंने। बहुत सारे डब्बे थे मेरे पास, बहुत सारे डब्बे खुद के घर पे, तो मैंने इसको कट कर दिया था। एंड यहाँ पे अभी जो आप लोग देख पा रहे हो ये टोटल हिबिस्कस है जो मैंने छत के ऊपर लगा रखा है। और छत के ऊपर तो भाई मतलब मज़ेदार है यार, मतलब क्या ही बोलूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे आप देखो इतने सारे हैं, ठीक है गाइस। तो इसके अंदर आपको सीड पॉट दिख रहे होंगे, बट एक्स मैं आपको बता रहा हूँ एक चीज़, इसके अंदर सीड पॉट में रहने दूँ या ना रहने दूँ आप बताना मेरे को। मैं आपसे फ्लावर तोड़ रहा हूँ इसके, क्योंकि ग्रोथ जो है ना इफेक्ट कर रहा है ये। ब्रांचेस देखो, ब्रांचेस खुद पे खुद आ रहे हैं गाइस, ठीक है। अब देखो आप सीड पॉट, सीड पॉट देख रहे हो आप लोग, बवाल है ब्रो, मतलब लाजवाब ब्रो। मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये देखो आप, एक दो नहीं, इसके अंदर आठ आठ है। देखो आप, पांच तो यहीं पे दिख रहे हैं ना, और दो इस पे, दो इस ब्रांच पे, पाँच दो सात और एक इधर, आठ। एक पौधे के अंदर आठ आठ सीड पॉट, जो कि कोई नॉर्मल बात नहीं है, बहुत हार्ड है। और बस यही सीन है गाइस। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फ्लावर्स बहुत इसके अंदर आते हैं, ठीक है। And thank you so much for watching this video.